इस वीडियो से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं इक्वेशन ऑफ लाइन। मतलब इक्वेशन हमें लाइन की निकालनी है जब अलग अलग कंडीशन हमें गिवन रहती है। तो सबसे पहली कंडीशन है, सबसे पहली जो इक्वेशन है आपकी लाइन की, वो किस कंडीशन में बनने वाली है, उसको बोला जाता है SLOPE POINT FORM। एक बार फिर से बता रहा हूँ, उसको बोला जाता है SLOPE POINT FORM। जैसे नाम से ही समझ में आ रहा है, SLOPE POINT FORM का मतलब क्या होता है कि हमको स्लोप दिया रहेगा लाइन का और एक पॉइंट दिया रहेगा जिससे लाइन जो है वो पास हो रही है। एक मैं यहाँ पे आपको बना के दिखा देता हूँ। जैसे एक लाइन है, सपोज कीजिए ये लाइन कौन सी है, ए बी मैंने सपोज किया, तो आपको इस लाइन का स्लोप मतलब एम गिवन रहेगा और लाइन एक पॉइंट से पास हो रही है, मतलब वो पॉइंट पी सपोज करो, वो point P x, x one और वाई वन आपको यहाँ पे गिवन रहेगा, है ना। एक्स वन वाई वन कुछ भी हो सकता है। जैसे सपोज करो एक दूसरे एग्जाम्पल में ये लाइन ए बी जो है, मान लीजिए कि इसका स्लोप जो है वो वन है और ये पॉइंट टू कॉमा थ्री से पास होके जा रही है, तो टू कॉमा थ्री से हमेशा तो पास हो नहीं सकती, तो इसीलिए हमने टू की जगह क्या पॉइंट ले लिया, एक्स वन, और थ्री की जगह हमने पॉइंट क्या ले लिया, वाई वन। मतलब एक्स वन वाई वन जो है वो हमने कोई भी कोऑर्डिनेट सिस्टम से एक पॉइंट हमने ले लिया जिससे लाइन जो है वो पास हो रही है, और एम जो है वो हमने, अ, स्लोप लिया है लाइन का। ओके, तो देख लेते हैं क्या है। In this case the line passes through a given point x one y one and has slope m. अब यहाँ पे जैसे मैंने पॉइंट इस एग्जांपल में मैंने पॉइंट पी ले लिया है, है ना, इस एग्जांपल में मैंने किस पो-, को, कौन से पॉइंट से पास हो रही है, पी ले लिया है। यहाँ पे मैंने सपोज कीजिए पॉइंट क्या ले लिया, ए। मैंने कौन सा पॉइंट कंसिडर कर लिया यहाँ पे, ए। तो इस केस में क्या होता है कि लाइन जो है वो एक पॉइंट से पास हो, होके जाती है, पॉइंट ए, जिसके कोऑर्डिनेट हमने क्या ले लिए, एक्स वन वाई वन, और उसका स्लोप दिया रहता है एम। तो हमको गिवन क्या रहता है, एक पॉइंट दिया रहता है, हमने उसको ए मान लिया है, तो पॉइंट ए हमें गिवन रहेगा और उसके कोऑर्डिनेट क्या है, एक्स वन वाई वन, और वो जो लाइन है वहाँ से पास हो रही है और साथ ही साथ में उसका स्लोप गिवन रहेगा। तो एक बार फिर बता दूँ, SLOPE POINT FORM में लाइन जो है वो एक पॉइंट से पास होती है और उसका स्लोप आपको एम गिवन रहता है। मान लेते हैं कि वो लाइन क्या है हमारी, एल। अब देखिए हमको ये चीज़ ध्यान में रखनी है, जब हम, जब भी हम इक्वेशन बनाते हैं, जब जैसे टेंथ क्लास में हमने क्वाड्रेटिक इक्वेशन देखी है, है ना, a x square plus b x plus c equal to zero, इसको क्या बोलते हैं, क्वाड्रेटिक इक्वेशन। ये हमने टेंथ क्लास में हम इसको पढ़ चुके हैं, जिसको हम हिंदी में द्विघात समीकरण भी बोलते हैं। तो इस कंडीशन में आप देख सकते हो हमारी इक्वेशन तभी बनती है जब कोई ना कोई वेरिएबल वहाँ पे प्रेजेंट हो। अगर वेरिएबल ही प्रेजेंट नहीं होगा, मतलब जैसे यहाँ पे x क्या है, एक वेरिएबल है, तो अगर वेरिएबल ही प्रेजेंट नहीं होगा तो इक्वेशन कैसे बनेगी, है ना। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, जब हमें ये, अब ये मान लीजिए लाइन कौन सी है, L, जिसकी हमें इक्वेशन निकालनी है, और ये किस पॉइंट से पास हो रही है, x1 y1 से पास हो रही है, और उस पॉइंट को हमने क्या नेमिंग कर दिया था, पॉइंट ए। ओके, और इस लाइन का स्लोप हमको क्या हमने कंसिडर कर लिया था, स्लोप का मतलब इस लाइन का स्लोप क्या ले लिया था, m। अब इक्वेशन बनाने के लिए इक्वेशन बनाने के लिए हम एक और पॉइंट ले लेते हैं, सपोज करिए P, जिसके कोऑर्डिनेट हम लेते हैं x और y। Okay, अब देखिए ये किस पॉइंट से पास हो रही है, x1 y1। अब x1 और y1 जो है वो न्यूमेरिकल वैल्यूज रहती हैं, जैसे हो सकता है ये पॉइंट टू थ्री हो, माइनस वन टू हो, सेवन फोर हो, कोई भी ऐसा नंबर हो सकता है। लेकिन यहाँ पे हमें इक्वेशन बनाने के लिए एक ऐसा पॉइंट लेना पड़ेगा जिसके कोऑर्डिनेट x और y हो, क्योंकि इक्वेशन जो है वो हमेशा वेरिएबल में बनती है और x1 और y1 variable नहीं है। वेरिएबल कौन से हैं, x और y variable हैं। हम चाहते तो यहाँ पे x2 y2 ले सकते थे, लेकिन हमने x2 y2 क्यों नहीं लिया, क्योंकि x2 y2 भी क्या हो जाएंगे, पॉइंट्स हो जाएंगे जो कि नंबर फॉर्म में होंगे, है ना, जैसे वन सेवन कुछ भी हो सकता है वो। तो इसीलिए हम x2 y2 ना लेके यहाँ पे क्या लेंगे, x और y। Is that clear? I repeat, एक बार फिर से बता रहा हूँ, मैं एक और यहाँ पे पॉइंट P इसलिए लूंगा x comma y क्योंकि मुझे इक्वेशन बनानी है लाइन की, और इक्वेशन में हमेशा वेरिएबल प्रेजेंट रहते हैं। जैसे आप देख रहे हो यहाँ पे कौन सा वेरिएबल है, x, तो यहाँ पे दो वेरिएबल प्रेजेंट रहेंगे इक्वेशन ऑफ लाइन में, x और y। Okay, तो यहाँ पे हमने एक पॉइंट P ले लिया क्या, x comma y। अब ये जो फिगर है, अगर आपने कंसेप्ट पिछले पढ़े हैं तो आपको ये प्रूफ में कोई प्रॉब्लम नहीं जाने वाली। मैं आपको फिर से बता देता हूँ। देखिए हमने ये पिछले कंसेप्ट में जब मैंने आपको ये बताया था इक्वेशन और सॉरी हमने ये क्या किया था, स्लोप ऑफ लाइन जब दो पॉइंट से पास होती है, तो आपको याद होगा ये मैंने आपको उस वीडियो में ये पूरा एक्सप्लेन किया था ये प्रूफ के साथ कि जब पॉइंट ए और पॉइंट बी से लाइन पास होती है तो उस कंडीशन में जो आपका स्लोप है वो किसके इक्वल होता है, y two minus y one upon x two minus x one के, है ना। यही स्लोप की दूसरी डेफिनेशन पढ़ी थी, आपको याद होगा। तो हमने ये देखा था, इससे हमने डिराइव किया था कि स्लोप जो होता है वो किसके इक्वल होता है, y two minus y one upon x two minus x one के। उसी कंडीशन में हमने देखिए क्या किया है, सेम वही पैटर्न में हमने क्या ले लिया है, ये लाइन जो है किस पॉइंट से पास हो रही है, पॉइंट ए से पास हो रही है, इसके कोऑर्डिनेट क्या है, एक्स वन और वाई वन। और एक और हमने एक अदर पॉइंट ले लिया P, जैसे मैंने आपको ये अभी बताया, एक हमने एक और दूसरा पॉइंट ले लिया P जिसके कोऑर्डिनेट क्या है, x और y। Is that clear? तो इस कंडीशन में इस लाइन का स्लोप क्या होगा, इस लाइन का स्लोप क्या होगा। अब देखिए ये लाइन जो है, अब देखा जाए वैसे तो एक्चुअल में एक पॉइंट ए से पास हो रही थी जिसके कोऑर्डिनेट क्या थे x1 y1, लेकिन जब हमने दूसरा पॉइंट P ले लिया जिसके कोऑर्डिनेट क्या हैं x और y, तो हम ये देख सकते हैं कि लाइन जो है वो दो पॉइंट से पास हो रही है, A और P। Okay, तो इसको हमने x1 y1 ले लिया है और इसको हम क्या मान लेते हैं x2 y2। Is that clear? तो SLOPE ऑफ LINE हम जानते हैं कि जब हमें कोऑर्डिनेट्स दिए रहे हैं तो SLOPE ऑफ LINE क्या होता है, y2 minus y one upon x two minus x one होता है, राइट। तो यहाँ पे y2 की जगह हम क्या लिख देंगे, y, तो ये हो जाएगा y minus y one upon x two की जगह क्या लिख देंगे, सॉरी x, हाँ, x2 की जगह क्या लिख देंगे, x, तो यहाँ पे हो जाएगा x minus x one. एक बार फिर मैं रिपीट कर रहा हूँ, स्लोप का फॉर्मूला क्या होता है जब लाइन दो पॉइंट से पास होती है तो y2 minus y one upon x two minus x one. तो y2 की प्लेस में हम लिखेंगे y और x2 की प्लेस में हम लिखेंगे क्या, x। तो मेरा स्लोप जो है वो ये हो गया y minus y one upon x minus x one. अब देखिए यही चीज़ मैंने यहाँ पे लिखी है कि m equals to क्या होगा, y minus y one upon x minus x one. Clear? अब दोनों साइड से अगर मैं मल्टीप्लाई कर दूं किससे, दोनों साइड को, ये ले-, लेफ्ट हैंड साइड है एल एच एस और ये राइट हैंड साइड है आर एच एस। अगर दोनों साइड को मैं मल्टीप्लाई कर दूं x minus एक्स वन से तो देखिए मुझे क्या मिलेगा। अब ध्यान से देखिए, यहाँ पे मेरा m किसके इक्वल आ गया, देखिए m मेरा किसके इक्वल आ गया, y minus y one upon x minus x one. अब मैं इन दोनों को मल्टीप्लाई कर रहा हूं, मतलब, अ, राइट हैंड साइड और लेफ्ट हैंड साइड में दोनों को मल्टीप्लाई कर रहा हूं x minus एक्स वन से। कर सकता हूं मैं मल्टीप्लाई। अगर मैं राइट हैंड साइड और लेफ्ट हैंड साइड में सेम चीज़ से मल्टीप्लाई करूं तो मुझे आंसर सेम मिलता है। हम देखते हैं ना, जैसे multiplying both sides by four, multiplying both sides by three, ऐसे हमने दोनों साइड में मल्टीप्लाई क्या कर दिया, x minus एक्स वन। जब हमने ये मल्टीप्लाई किया तो x minus एक्स वन ये कैंसिल हो जाएगा, तो हमको ये क्या मिलेगा, m into x minus x one equals to y minus y one. और हम इसको लिख सकते हैं y minus y one equals to m into x minus x one, ये लिख सकते हैं, इसको इधर लिख दिया, इसको इधर लिख दिया। तो ये हमारी जो है ये इक्वेशन ऑफ लाइन है, जब वो कितने पॉइंट से पास हो रही है, एक पॉइंट से पास हो रही है एक्स वन वाई वन से, और उसका स्लोप क्या दिया है आपको, m। तो वही चीज़ मैंने यहाँ पे देखिए पूरी आपको बताई है कि हमने यहाँ पे दोनों साइड से मल्टीप्लाई किया x minus एक्स वन से, तो x minus x one, x minus x one यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा और बचेगा क्या, m into x minus x one equals to y into y minus y one. और इसको हम लिख सकते हैं y minus y one equals to m into x minus x one. Clear? देखिए अगर मैं, अगर आप इसको चाहें तो बिना प्रूफ भी इसको लर्न कर सकते हैं कि इक्वेशन ये होती है, लेकिन लर्न करने में वो कंसेप्ट नहीं बनेंगे आपके, या वो आपको सेटिस्फेक्शन नहीं मिलेगा, उतना अच्छे से क्लियर नहीं हो पाएगा जितना आप प्रूफ से क्लियर कर सकते हैं। क्लियर? तो जब लाइन एक पॉइंट से पास हो रही है एक्स वन वाई वन से और उसका स्लोप अगर आपको m दिया है तो लाइन की इक्वेशन क्या निकल के आती है, y minus y one equals to m into x minus x one. Is that clear? एक बार फिर रिपीट कर रहा हूँ, यहाँ पे ये जो दो पॉइंट, ये जो दूसरा पॉइंट हमने लिया है वो सिर्फ और सिर्फ इसलिए लिया है ताकि लाइन की इक्वेशन बन सके, क्योंकि हमें x और y इंट्रोड्यूस कराना पड़ेगा। इक्वेशन बनाने के लिए, मैथमेटिक्स में इक्वेशन बनाने के लिए हमें वेरिएबल का एग्जिस्ट कराना या मतलब वेरिएबल को रखना बहुत ज़रूरी रहता है। इसीलिए हमने इस पॉइंट P जिसके कोऑर्डिनेट x और y हैं वो हमने यहाँ पे कंसिडर किए। ओके, तो इस वीडियो में हमने देखा लाइन का SLOPE POINT FORM क्या होता है और वो किसके इक्वल होता है, y minus y one equals to m into x minus x one, जहाँ पे लाइन जो है वो point x one y one मतलब coordinate x one y one से पास हो रही है, पॉइंट ए के कोऑर्डिनेट जो हैं x y x one y one उससे पास हो रही है और लाइन का स्लोप m आपको गिवन है। तो I hope कि आपको SLOPE POINT FORM क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे हमारे एक स्पेशल केस की, जो SLOPE POINT FORM का एक स्पेशल केस है, उसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। Thank you.